थेलो डियर स्टुडेंट वेलकम टू फिजिक्स नमा आज के इस वीडियो में हम IIT 2003 में फिजिक्स या एक कोशन को शॉल्ब करेंगे यह कोशन प्रोजेक्टाइल मसंद से लिया गया है तो इसमें देखते हैं इसमें बोल रहा है कि एक बच्चा है और वहाँ एक बिल्डिंग के छात पर खेल रहा है और बिल्डिंग का जो हाइट है वहाँ 10 मिटर है और यहां एक बॉल को 10 मिटर पर सेकेंड के स्पीड से थ्रो करता है और जो जिस डारेक्शन में बॉल थ्रो करता है वह डारेक्शन है होरिजेंटल के साथ 30 डिग्री एंगल बनाते हुए तो हमें बताना है कि how far from the throwing point will the ball be at the height of 10 meter from the ground तो हमें बताना है कि जिस point से ball को थ्रो किया गया वापस ball जब 10 मिटर के height पर ground से 10 मिटर के height पर आएगी तो उन दोनों के बीच का distance क्या होगा तो हमें 4 option दिया गया है और 4 option में कौन सा option सही होगा यह हमें बताना है तो यह देखें boy है यह 10 मिटर हाइट पर ख़रा है यह एक ball को throw कर रहा है बॉल को इसने throw किया यह 30 डिग्री एंगल बनाते हुए horizontal के साथ throw किया और इसका जो speed है 10 मिटर पर सेकेंड है और जब बॉल सेम हाइट पर ground से सेम हाइट पर आया तो यानि उसका भी height हो गया 10 मिट तो अगर सेम हाइट पर जब आया तो इसको हम लोग range बोलेंगे यहां से जिस point से ball को throw किया गया और सेम हाइट पर ball वापस आ गया ground से 10 मिटर हाइट पर वापस आ गया तो इन दोनों के बीच का जो distance होगा उसको range बोलेंगे क्योंकि यह projectile motion का case है तो इसको हम लोग range बोले is equal to r यानी range u square sin 2 theta by g कि यह होता है जिस स्वीट से projectile को throw किया जाता है उसका speed होता है यू और theta horizontal के साथ जो एंगल projectile बनाता है वह एंगल theta होता है और g acceleration due to gravity तो इस case में हमें u 10 meter per second दिया गया और theta 30 degree है और g का value 10 होता है 10 meter per second square होता है तो हम सभी का value put up कर देंगे तो u के जगा 10 हो जागा तो 10 square sin 2 multiply 30 degree divided by 10 इसको further solve करेंगे तो यह हो जागा 100 sin 60 degree by 10 and sin 60 degree का value होता है root 3 by 2 तो यह हो जागा 10 root 3 by 2 और इसको further solve करेंगे तो यह हो जागा 5 root 3 and root 3 का value होता है वह होता है 1.732 तो 5 को multiply कर देंगे 1.732 से तो यह हो जागा 8.66 meter तो हमें जो 4 option दिया गया है उसमें D option जो है उसमें दिया गया है 8.66 meter तो हमारा जो D option होगा वह सही option होगा तो आज का यह video समाप्थ हुआ अगर आपको यह पसंद आए तो इसे like करे, share करे, thanks for watching